हेलो फ्रेंड्स, आप सबका आपके अपने चैनल govindlectures में एक बार फिर से स्वागत है। तो कैसे हो आप सब? उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे और आपकी बोर्ड परीक्षा की तैयारी भी अच्छे से चल रही होगी। तो कक्षा 10 अंग्रेजी विषय की बोर्ड परीक्षा के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर की सीरीज में हमने पिछली क्लास में टॉप फाइव, पिछली क्लास में टॉप फाइव स्टोरी के बारे में डिस्कस किया था जो आपकी बोर्ड परीक्षा के अंदर पूछी जा सकती है। कई सारे विद्यार्थी कमेंट कर रहे थे कि सर हमें टॉप फाइव email भी बताइए जो परीक्षा के अंदर पूछे जा सकते हैं। तो उन्हीं रिक्वेस्ट को ध्यान में रखते हुए इस क्लास के अंदर हम टॉप फाइव email को डिस्कस करेंगे कि email लिखा कैसे जाता है और वो कौन से टॉप फाइव email हैं जो आपकी परीक्षा के अंदर पूछे जा सकते हैं। तो दोस्तों चलिए क्लास शुरू करते हैं। email का पूरा नाम है इलेक्ट्रॉनिक मेल। क्या है? इलेक्ट्रॉनिक मेल। जैसे प्राचीन समय के अंदर एक जगह से दूसरी जगह पर सूचना को भेजने के लिए पत्र का उपयोग करते थे, उसी समय वर्तमान में एक जगह से दूसरी जगह पर इंफॉर्मेशन को भेजने के लिए, किसी भी सूचना को भेजने के लिए इंटरनेट का उपयोग करके, ठीक है, इंटरनेट का उपयोग करके जो सूचना भेजी जाती है उसे कहते हैं email. देखो इलेक्ट्रॉनिक मेल यानी कि इलेक्ट्रॉनिक के जरिए, इंटरनेट के जरिए, ठीक है, भेजी जाने वाली जो सूचना है उसे कहते हैं email. ठीक है दोस्तों, ऐसा कोई परीक्षा में प्रश्न पूछा नहीं जाएगा, बस आपको ध्यान रखना है कि email होता क्या है। इलेक्ट्रॉनिक तरीके से भेजे जाने वाला जो मेल है, जो लेटर है, वही कहलाता है email. अब जो email है, email को लिखते कैसे हैं? तो email दो भागों से बना होता है। कितने पार्ट में डिवाइड होता है? टू पार्ट में। कौन कौन से? एक पार्ट होता है आपका हेडर, ठीक है, या हेड कह सकते हैं, और दूसरा होता है बॉडी। ठीक है, एक होता है हेडर और एक होता है बॉडी, यानी हेड या बॉडी ऐसे कह सकते हैं। देखो ये टू से लेकर सब्जेक्ट तक ये वाला जो हिस्सा है ये होता है हेड। क्या होता है? हेड। और ये जो टेक्स्ट वाला हिस्सा है ये होता है बॉडी। ठीक है, email दो पार्ट से मिलकर बना होता है, एक हेड और एक बॉडी। हेड के अंदर क्या आता है? टू वाला सेक्शन, सीसी वाला, बीसीसी और सब्जेक्ट, ये चार भाग आते हैं आपके हेड के अंदर। और ये जो टेक्स्ट वाला सेक्शन है ये आता है बॉडी में। अब टू के अंदर क्या लिखते हैं? टू के अंदर जिसको भेजना है उसका एड्रेस लिखते हैं, यानी रिसीवर का एड्रेस लिखते हैं। रिसीवर का मतलब जो मेल प्राप्त करेगा, जैसे ए है वो बी को मेल भेज रहा है, तो इस बी का जो एड्रेस है, जो मेल है, बी का जो मेल एड्रेस है वो लिखेंगे टू के सामने। ठीक है, जब भी आप जीमेल एड्रेस लिखो तो याद रखना कि ये जो जीमेल का एड्रेस लिखा गया है इसमें कहीं पर भी गैप नहीं आता है, यानी कि बीच में कोई खाली जगह नहीं आती है, ये हमेशा ध्यान रखना।
ठीक है, और लास्ट में क्या आता है, at the rate Gmail dot com, ये सब के लास्ट में आएगा। ये एट दी रेट का निशान एट जी मेल डॉट कॉम, ये सब के लास्ट में आएगा। यहाँ पर आगे आप कुछ भी लिख सकते हैं, हो सकता है प्रश्न में दिया हो और अगर नहीं दिया हुआ है तो आप कुछ भी लिख सकते हैं, जिससे रिलेटेड ये भेजने को कह रहा है उससे संबंधित कुछ भी नाम लिख के आप आगे लिख सकते हैं। बस ध्यान रखना है इसमें खाली जगह नहीं होनी चाहिए। ठीक है दोस्तों, तो टू के अंदर लिखना है आपको जिसको हम मेल भेज रहे हैं उस रिसीवर का एड्रेस लिखना है। ठीक है, जैसे ए बी को भेज रहा है तो बी का जो भी मेल एड्रेस है वो लिखा जाएगा यहां पर। दूसरा है सीसी। सीसी का मतलब होता है कार्बन कॉपी। क्या मतलब होता है? कार्बन कॉपी। मतलब क्या हुआ कि ए है वो एक साथ में दो बंदों को मेल भेजना चाह रहा है, बी और सी को। किसको? बी और सी को। तो बी का एड्रेस तो हमने यहां पे लिख दिया। अब सी का जो एड्रेस है, सी का जो जीमेल है वो हम यहां पे लिख देंगे। जैसे कुछ भी लिख दिया, जैसे मेरा नाम लिख दिया कि सी मैं हूं, Govind at Gmail dot com. ठीक है, ये यहां पे लिख दिया। कार्बन कॉपी का मतलब है कि यदि एक मेल को अगर आप एक साथ दो व्यक्तियों को भेजना चाहते हैं तो पहले का एड्रेस ऊपर लिख ले और दूसरे का यहां पर नीचे लिख ले कार्बन कॉपी में। ठीक है, उम्मीद करता हूं यहां तक आपको समझ में आया होगा। फिर तीसरा है बीसीसी। बीसीसी का मतलब क्या है? ब्लाइंड कार्बन कॉपी। क्या है? ब्लाइंड कार्बन कॉपी मतलब क्या है? कभी कभार यदि आपको जैसे एक मेल है, इसको एक साथ में सौ लोगों को भेजना है, कितने लोगों को? सौ लोगों को भेजना है, तो बाकी जो निन्यानवे लोग हैं, जो पहला है प्रमुख उसको तो इधर लिख लेंगे, बाकी जो निन्यानवे लोग हैं उनका जो मेल एड्रेस है वो यहां पर लिख देंगे। ठीक है, अब ब्लाइंड का मतलब क्या है? ब्लाइंड इसलिए लिखा गया है क्योंकि ये जो 99 का जो जीमेल एड्रेस है ये इसको शो नहीं करेगा, यानी किसी को भी दूसरे का एड्रेस, email एड्रेस है वो शो नहीं करेगा, जिसको केवल हमने भेजा है उसको शो करेगा, बाकी दूसरों का जो जीमेल एड्रेस है वो किसी को शो नहीं होगा। तो ये हो जाएगा ब्लाइंड कार्बन कॉपी। ठीक है, उम्मीद करता हूं यहां तक समझ में आया होगा। फिर है सब्जेक्ट। सब्जेक्ट आप सबको पता है, विषय, जिससे संबंधित आप मेल लिख रहे हो उसका विषय सब्जेक्ट यहां पर लिखेंगे, और सब्जेक्ट वन लाइन से ज्यादा बड़ा नहीं होना चाहिए, एक लाइन से बड़ा नहीं होना चाहिए। ठीक है, ये आपको हमेशा ध्यान रखना है। सब्जेक्ट मैक्सिमम एक लाइन तक होना चाहिए, उससे ज्यादा बड़ा नहीं लिखना है। ठीक है, फिर है आपका टेक्स्ट। ठीक है, बॉडी के अंदर इस सब्जेक्ट से संबंधित जो भी मैसेज आप लिखना चाहते हैं वो यहां पर लिखेंगे। याद रखें मैसेज शॉर्ट एंड स्वीट होना चाहिए। क्या होना चाहिए? शॉर्ट एंड स्वीट, जितना छोटा हो सकता है उतना लिखना है, ज्यादा रामायण नहीं लिखनी है। यहाँ पर आप लेटर नहीं लिख रहे हैं, केवल मेल लिख रहे हैं, बट ज्यादा से ज्यादा चार से पांच लाइन, ठीक है, इससे बड़ा मेल नहीं होना चाहिए। उम्मीद करता हूं यहां तक मैंने जो जानकारी दी है आपको समझ में आ गई होगी। चलिए मैं एक बार फिर से आपको रिवाइज करा देता हूं। इसको पहले मैं मिटा देता हूं और एक बार आपको फिर से फटाफट रिवाइज करा देता हूं कि हमने क्या देखा है। फिर हम बढ़ते हैं महत्वपूर्ण emails की तरफ। ठीक है, तो देखो, emails दो पार्ट से मिलकर बना है, एक है आपका हेड और एक है बॉडी। हेड के अंदर टू, सीसी, बीसीसी और सब्जेक्ट, और बॉडी के अंदर आपका टेक्स्ट वाला पार्ट। टू में क्या लिखना है? रिसीवर का एड्रेस, जिसको हम मेल भेज रहे हैं उस सामने वाले का एड्रेस, ठीक है, यानी उसका मेल लिखना है यहाँ पर। मेल के अंदर लिखते समय क्या विशेषता याद रखनी है कि कहीं भी मेल एड्रेस के बीच में गैप नहीं होना चाहिए, खाली जगह नहीं होनी चाहिए, ठीक है। और मेल के लास्ट में एट जी मेल डॉट कॉम ये सबके लास्ट में आएगा, ठीक है। फिर सीसी कार्बन कॉपी, यदि हम एक मेल को दो लोगों को भेजना चाहते हैं तो दूसरे वाले का एड्रेस यहाँ पर लिख देंगे। फिर बीसीसी ब्लाइंड कार्बन कॉपी, यदि एक मेल एड्रेस को हम दो से ज्यादा व्यक्तियों के समूह में भेजना चाहते हैं तो बाकी सबका जो जीमेल एड्रेस है वो हम बीसीसी में लिख देंगे। फिर सब्जेक्ट, जो आप मेल भेज रहे हैं उससे संबंधित जो सब्जेक्ट है वो आपको यहाँ पर लिखना है। फिर टेक्स्ट, टेक्स्ट के अंदर उस सब्जेक्ट से संबंधित जो भी मैसेज आप लिखना चाहते हैं वो आपको यहाँ पर लिखना है, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं प्रश्नों की ओर। देखें, पहला प्रश्न आपके सामने दिया गया है, write an email to your principal. किसको मेल लिखना है? प्रिंसिपल को, ठीक है। ये पहली जानकारी पता चल गई कि हमें मेल प्रिंसिपल को लिखना है। किससे संबंधित लिखना है? इन्फॉर्मिंग अबाउट, सूचना देनी है, the incomplete incompletion of the course of maths and science, कि आपके गणित और विज्ञान विषय का सिलेबस बाकी पड़ा है, इस, इसकी जानकारी देनी है। You are Sanjay या सिमी, अपने आप को संजय या सिमी मानते हुए, ठीक है। तो देखो, सबसे पहले टू किसको भेज रहे हैं? प्रिंसिपल महोदय को। कुछ भी लिख सकते हैं, अपनी स्कूल का एड्रेस लिख सकते हैं G S S G at Gmail dot com, या प्रिंसिपल महोदय का नाम लिख सकते हैं एट जी मेल डॉट कॉम, कुछ भी लिख सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर हमें प्रश्न में कुछ भी नहीं दिया हुआ है। सिंपल भी लिख सकते हैं, प्रिंसिपल जी एस एस, स्कूल का नाम लिख सकते हैं शॉर्ट में, और at Gmail dot com. C C हमें केवल एक कोई भेजना है तो सी सी को खाली छोड़ देंगे, कुछ नहीं लिखना। बी सी सी, बी सी सी में कुछ नहीं आएगा। फिर सब्जेक्ट, सब्जेक्ट देखो यहाँ पर प्रश्न में दिया हुआ है, देखो लिखा हुआ है course of maths and science are incomplete. देखो लिखा हुआ है incompletion of the course of maths and science, कि साइंस और मैथ्स का कोर्स अधूरा है, तो उसी को सब्जेक्ट लिख दिया course of maths and science, कि हमारे गणित और विज्ञान विषय का जो कोर्स है आर इनकम्प्लीट, क्या है, अधूरा पड़ा है। सब्जेक्ट आपको प्रश्न से ही मिल गया कि आपकी जो गणित और विज्ञान विषय का सिलेबस है वो अधूरा पड़ा है। फिर लिखना है आपको टेक्स्ट, ठीक है, बॉडी के अंदर टेक्स्ट, यहां पर आप चाहे तो टेक्स्ट लिख भी सकते हैं, कोई लिखना भी जरूरी नहीं है। देखो क्या लिखा है, सर, ठीक है, विथ ड्यू रेस्पेक्ट, विनम्र निवेदन है कि, या विनम्र निवेदन के साथ, I the monitor of class ten, मैं कक्षा दस का मॉनिटर, स्टेट that, दर्शाना चाहता हूं या बताना चाहता हूं कि the course of maths and science are incomplete, ठीक है, कि गणित और विज्ञान विषय का कोर्स अधूरा है, and exams are at hand, और एग्जाम्स क्या है, बिल्कुल हाथों में है, बिल्कुल नजदीक है।
Please take necessary steps for the completion of the syllabus. आप अपने कोर्स को जो अधूरा है उसको पूरा करने के लिए कुछ जरूरी कदम उठाइए, सो that ताकि there should not be negative impact on the performance of the student, ताकि विद्यार्थियों का जो प्रदर्शन है परीक्षा के अंदर उस पर बुरा प्रभाव या नकारात्मक प्रभाव न पड़े। बस इतनी सी बात है। थैंकिंग यू, धन्यवाद। योर फेथफुली संजय या सिमी, मॉनिटर class 10th। यानी आपको प्रश्न से ही ज्यादा से ज्यादा उपयोग करना है, प्रश्न के अंदर जो जानकारी दी गई है उसका ज्यादा से ज्यादा उपयोग करना है। बस यहाँ पर देखो क्या लिखा है सर, ये तो आपको पता ही है। फिर वही विथ ड्यू रेस्पेक्ट, ठीक है, विथ ड्यू रेस्पेक्ट या विथ रेस्पेक्ट भी लिख सकते हैं कि मैं कौन हूं, मैं कक्षा 10 का मॉनिटर हूं और आपको यह बताना चाहता हूं कि गणित और विज्ञान विषय का सिलेबस अधूरा है। अतः आपसे निवेदन है कि जरूर जल्द से जल्द कुछ जरूरी कदम उठाइए और हमारा सिलेबस पूरा करवा दीजिए। बस इतनी सी बात लिखी है, थैंकिंग यू, और जो भी आपका नाम वगैरह है वो लिख देना है, ठीक है। बाकी आपको ध्यान रखना है कि ये सारी चीजें हैं वो एक सीट में होनी चाहिए। देखो पूरी एक सीट में लिखी गई है, आगे पीछे नहीं होनी चाहिए, ठीक है। ये हो गया आपका पहला email. आगे बढ़ते हैं दूसरा email. You are Parul of 10th class, अपने आप को कक्षा 10 का पारुल मानते हुए। Write an email to your father, किसको मेल लिखना है? अपने पिताजी को, ठीक है। पहला जानकारी प्राप्त होगी, पिताजी को मेल लिखना है। कितने रुपए के लिए? 700 रुपए के लिए। किसके लिए? बोर्ड एग्जाम की फीस के लिए, ठीक है। और मेल आपको ये दिया हुआ है, पिताजी का मेल एड्रेस दिया हुआ है। तो देखो टू के अंदर पिताजी का मेल एड्रेस लिख दिया, Ramesh at Gmail dot com. C C के अंदर कुछ नहीं लिखना, खाली छोड़ देना है। बीसीसी भी खाली छोड़ देना है। सब्जेक्ट क्या है? तो देखो लिखा हुआ है to send seven hundred rupees for board exam fee. यहां तक सब्जेक्ट आ गया आपका, प्रश्न से ही मिल गया। To send, to send seven hundred rupees for board exam fee, ठीक है। फिर टेक्स्ट के अंदर माय डियर फादर, मेरे प्रिय पिताजी, I am well, मैं ठीक हूँ, एंड हेल्दी ईयर, और अच्छा भी हूँ, and hope you will be the same there, और उम्मीद करता हूँ आप भी वहां पर अच्छे होंगे, ठीक है। फिर I need रुपए सेवन हंड्रेड, ठीक है, फॉर बोर्ड एग्जाम्स, मुझे सात सौ रुपए की जरूरत है। किसके लिए? बोर्ड एग्जाम की फीस के लिए। Please transfer it using mobile banking, और आप इसे मोबाइल बैंकिंग यानी कि जो भी इंटरनेट बैंकिंग है उसके लिए ट्रांसफर कर दीजिए। Please convey my best regards to mom, और मेरी माताजी को मेरी तरफ से शुभ आशाएं या जो भी है मेरा अच्छा कहना। और योर लविंग डॉटर पारुल, अपना नाम लिख देना। बिल्कुल शॉर्ट एंड स्वीट, जो भी चीज प्रश्न के अंदर दी गई है उसको लिखना है, ज्यादा रामायण नहीं करनी है, ठीक है। मेल शॉर्ट एंड स्वीट होना चाहिए। तीसरा प्रश्न है आपका, देखो, write letter to the editor of the Times of India expressing your views on the importance of computer education your life, email your letter. देखो किसको लिखना है? एडिटर को।
ठीक है, टाइम्स ऑफ इंडिया अखबार का जो एडिटर है उसको एक लेटर के रूप में मेल लिखना है। ठीक है, लेटर के रूप में एक पूरी जानकारी लिखते हुए मेल लिखना है, किस पर? Importance of computer education in my our life, अपने हमारे जीवन के अंदर कंप्यूटर एजुकेशन का क्या महत्व है उस पर एक मेल लिखना है। मेल आपको दिया हुआ है letter to editor at Times of India dot com. तो टू के अंदर हमने मेल एड्रेस लिख दिया, सीसी खाली छोड़ दिया, बीसीसी भी खाली छोड़ दिया, सब्जेक्ट, सब्जेक्ट देखो क्या लिखा हुआ है, on the importance of computer education. ठीक है, इतना लिख दिया, importance of computer education, short and sweet. फिर टेक्स्ट के अंदर क्या लिखना है, sir now it is the age of computer. ये क्या है, कंप्यूटर का युग है। It has occupied an important place in our every field of our life. इसने हमारे जीवन के प्रत्येक जगह एक महत्वपूर्ण क्या कर दिया है, महत्वपूर्ण स्थान ग्रहण कर लिया है। Providing computer education to the children is now necessary necessity, यानी अपने बच्चों को कंप्यूटर शिक्षा प्रदान करना क्या हो गया है, आज आवश्यक हो गया है। विदाउट कंप्यूटर लिटरेसी, बिना कंप्यूटर साक्षरता के the progress is likely to be very slow. व्यक्ति का जो प्रोग्रेस है वो बिल्कुल स्लो है। Machinery saves our manual labour but computer saves our mental labour. जिस प्रकार मशीनें मजदूरों की जो श्रमिक हैं, श्रमिकों की संख्या को घटाती है, वही जो कंप्यूटर है वो हमारे मेंटल लेबर, जो दिमाग का जो काम है, जो वर्कलोड है, उसको घटाता है। They store thoughts in such a way that they can be revived again. ये सूचनाओं को इस तरह स्टोर करता है कि इन्हें बार-बार रिकॉल किया जा सकता है, याद किया जा सकता है। Those our mind will have to make little efforts to store knowledge and facts until late computer have not reached out children. So some parents feel that many school children will be ignored because of storage in the facilities of computers. ठीक है, आजकल जो कंप्यूटर है वो प्रत्येक व्यक्ति के जीवन में जरूरी हो गया है। अतः जो माता-पिता है वो आजकल ऐसे विद्यार्थियों को एंड अपने बच्चों को ऐसे स्कूलों में भेजने से बच रहे हैं जहाँ कंप्यूटर सुविधा नहीं है। Let the government, social organizations and rich individuals come forward to enable every child to have an access to computer. इसी वजह से सरकारी संस्था है, दूसरे जो सरकारी स्कूल्स हैं, जो अमीर व्यक्ति वगैरह हैं, ठीक है, उनके जो बच्चे हैं वो आजकल क्या कर रहे हैं, कंप्यूटर से ज़्यादा से ज़्यादा जुड़ रहे हैं। It will help the country to have its rapid progress. ये हमारे देश की एक महत्वपूर्ण जो प्रगति है उसके अंदर महत्वपूर्ण योगदान अदा करेंगे। Let's thanking you your truly Rani Kumari. ठीक है, करनी कंप्यूटर के बारे में पूरा जिक्र किया है कि कंप्यूटर हमारे लिए क्यों उपयोगी है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं question number 4। You are Geeta of 10th class. अपने आप को 10th क्लास की गीता मानते हुए write an email to monthly magazine India Today. India Today को क्या लिखना है, email लिखना है about the precautions about against COVID nineteen. Covid nineteen से संबंधित जो भी सावधानी है, ठीक है, उनके बारे में किसको लिखना है, India Today at Gmail dot com को।
तो देखो टू टू के अंदर इंडिया टुडे का जीमेल लिख दिया, सीसी खाली कोई मतलब नहीं है, बीसीसी ये भी खाली, सब्जेक्ट प्रिकॉशंस अगेंस्ट कोविड 19 यानी कोविड 19 से संबंधित जो भी सावधानियां हैं उनके बारे में, ठीक है। फिर बॉडी के अंदर sir through your famous monthly magazine I would like to draw the attention of the people to precautions against COVID 19। Sir मैं आपका जो एक मासिक पत्रिका जो आपकी आती है उसके माध्यम से लोगों का जो ध्यान है वो कोविड 19 से संबंधित जो सावधानियां हैं उनसे संबंधित या उनकी ओर आकर्षित करवाना चाहती हूं। The following three precautions will save people from COVID 19। ये कोई कुछ क्या है, तीन जो सावधानियां हैं ये लोगों को कोविड 19 से काफी हद तक बचा सकती है। पहला है फिजिकल डिस्टेंसिंग, एक दूसरे से उचित दूरी। दूसरा मास्किंग, मास्क का उपयोग। तीसरा सैनिटाइजेशन, ठीक है। ये तीन जो विशेषता है या जो तीन ये आपकी कह सकते हैं ये तीन सावधानियां हैं, ये तीन सावधानियां लोगों को कोविड 19 से काफी हद तक बचा सकती है। Please do publish in your magazine. Please आपसे निवेदन है कि इन तीन बातों को, इस मेल को आप अपने मैगजीन के अंदर छापने की क्या करें, कृपा करें। योर ट्रूली गीता, ठीक है। और आपका पांचवा है यू आर आशा या Anshu of government senior secondary school Ajmer. अपने आप को government senior secondary school Ajmer की छात्र क्या अंशु या फिर आशा मानते हुए write a formal email to the headmaster of your school. अपने स्कूल के हेडमास्टर को एक फॉर्मल email लिखना है, ठीक है। ये email एड्रेस भी दिया हुआ है। और requesting to arrange a lecture on how to use computer. अपने प्रधान जो हेडमास्टर है, प्रधानाचार्य, उनको एक email लिखना है, उनसे ये रिक्वेस्ट करनी है कि कंप्यूटर का यूज कैसे करें, इस पर एक लेक्चर सेमिनार वो क्या करें, आयोजित करें, ठीक है। तो टू के अंदर जो email एड्रेस दिया हुआ है वो सीसी के अंदर खाली, बीसीसी भी खाली, फिर सब्जेक्ट, सब्जेक्ट इसके लिए है, देखो रिक्वेस्टिंग टू, या यहां से लिख सकते हैं to arranging a lecture on how to use computer, ठीक है, ये प्रश्न के अंदर दिया हुआ है। फिर टेक्स्ट के अंदर सर या मैडम, देखो आगे क्या लिखना है, almost every student of our school uses computer but she और he faces many problems in its use. क्या लिखना है कि हमारे विद्यालय के अंदर लगभग प्रत्येक विद्यार्थी क्या कर रहा है, कंप्यूटर का यूज कर रहा है, लेकिन कई सारी समस्याओं का सामना उन्हें करना पड़ रहा है। दैट्स वाई, इस वजह से many of our school computers become faulty, कई सारे जो कंप्यूटर है वो क्या हो गए, फॉल्ट हो गए हैं, खराब हो गए हैं। देयरफॉर अतः you are employed to arrange lecture on how to use computer. आपसे निवेदन है कि कंप्यूटर का यूज कैसे करें, इस पर एक लेक्चर क्या करें, लेक्चर की व्यवस्था करें। It will help the students and the school, ये विद्यार्थियों के साथ साथ स्कूल के लिए भी मददगार साबित होगा। Thanking you your obediently Asha या अंशु। ठीक है दोस्तों, तो ये थे आपके टॉप 5 emails.
इनको emails को कैसे लिखते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा आपको प्रश्न में दी गई इंफॉर्मेशन का ही यूज़ करना है। उम्मीद करता हूँ ये पाँच email जो हमने डिस्कस किए हैं आपकी बोर्ड परीक्षा के अंदर उपयोगी साबित होंगे और इन पाँचों में से कोई एक email आपको परीक्षा के अंदर देखने को मिल सकता है। अगर नहीं भी मिलता है तो आपको कैसे लिखना है मैंने पूरी जानकारी दे दी है। उम्मीद करता हूं आपके लिए उपयोगी साबित होगी। तो क्लास देखने के लिए आप सभी को धन्यवाद। यदि आपको मेरी क्लास और मेहनत पसंद आई है तो फिर लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब जरूर ठोक दें। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।